हेलो दोस्तों, आज आप हमारे वीडियो में देखेंगे कि dry fruits को मैं इस मौसम में कैसे रखती हूँ। The hectare Lucknow site बहुत ही यूज़फुल साइट है, आप इस पर जाइए, रिसर्च करिए, प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपको बहुत से नॉलेज मिलेंगी। देखिए, हमारे महीने के सामान में कुछ ना कुछ dry fruits तो सबके घर में आते होंगे। तो हमने जो डब्बा आपके घर आइसक्रीम के डब्बे आते हैं, मिठाई के डब्बे आते हैं, या फिर किसी भी चीज़ के जो डब्बे आते हैं, प्लास्टिक के डब्बे, उन सब डब्बों को आप ले लीजिए। डब्बे देखने में सुंदर भी बहुत ज़्यादा होते हैं और उन सब डब्बों में जो भी dry fruits है, सारे dry fruits को आप खोल खोल करके रख लीजिए। देखिए, हमने स्टार्टिंग में दो पैकेट काजू था हमारे यहाँ, तो उसको हमने एक डब्बे में रख लिया। दो पैकेट बादाम है यहाँ पर, आलमंड, उसको हमने एक डब्बे में रख लिया। और इसके बाद देखिए, हम ये है अखरोट। अखरोट भी हमारे यहाँ सब लोग खाते हैं, तो दो पैकेट अखरोट भी है ये, जिसको हम खोल करके पन्नी से बाहर निकाल करके डब्बे में रख लेते हैं। इस मौसम में देखेंगे आप तो हर जगह चींटियाँ आपको परेशान करती हैं। dry fruits अगर आप बाहर रखेंगे तो आधा से ज़्यादा तो चींटियाँ ही चट कर जाती हैं। तो हमारा तो खाना दूर छोड़ दीजिए, चींटियाँ ही खाती रहती हैं। तो और moisture भी होता है आजकल के मौसम में, तो moisture से भी हमें अपने dry fruits को बचाना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो वो अजीब सा सील जाता है और बहुत ही बुरा लगता है खाने में, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और बच्चे तो छूते भी नहीं हैं उस तरीके के dry fruits को। तो देखिए, हमने डब्बा लिया है उसमें और उसमें अखरोट भी हमने डाल दिया है। अब उसके बाद आता है जो भी आपके घर dry fruits है, सारे dry fruits को आप पैकेट से बाहर निकाल करके आप प्लास्टिक के डब्बों में भर करके ढक्कन टाइट बंद करके आप फ्रिज में रखिए, आसानी से रखिए। उससे क्या होगा कि आपके dry fruits में किसी भी तरीके का कोई भी moisture भी नहीं लगता है, आपका dry fruits एकदम अच्छा रहता है, क्रिस्पी क्रिस्पी जैसा पैकेट में रहता है। और दूसरी बात, वो चींटी या मक्खी से भी आसानी से बचा रहता है। देखिए, ये अंजीर जो है, कई लोग इसको रात में दूध में भिगा करके खाना पसंद करते हैं। तो अंजीर इतना ज़्यादा चिपका होता है एक दूसरे में, उसको निकालना, एक एक करके निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है अगर आप फ्रिज में रख देते हो। तो मैं क्या काम करती हूँ कि एक एक अंजीर मैं फ्रिज में डालने से पहले ही मैं सारे अंजीर को अलग अलग कर लेती हूँ और फिर उसे प्लास्टिक के डब्बे में रख लेती हूँ। इससे क्या होता है कि रात में मान लीजिए दो अंजीर को हमें दूध में भिगाना है तो मैं बड़े आसानी से दो अंजीर निकालती हूँ और फिर दूध में भिगा करके रख देती हूँ। ये बहुत ही आसान है। देखिए, कुछ कुछ ऐसे ट्रिक्स एंड टिप्स होते हैं जिससे आप आसानी से कोई भी काम कर सकते हैं। मखाना है, मखाने को भी किसी डब्बे में निकाल करके रख लीजिए, उससे क्या होता है उसमें चींटियाँ नहीं जाएंगी। और दूसरी बात है कि ये नम नहीं होंगे, moisture उसमें नहीं आता है। इस तरीके से आप सारे dry fruits को प्लास्टिक के डब्बे में भरिए और फिर उसको बड़े ही आराम से किशमिश से आप किशमिश के साथ भी वही कर सकते हैं और फिर अपने फ्रिज में सेल्फ में अच्छे से रख सकते हैं। video pasand आए तो like, subscribe.